नमस्कार किसान भाइयों, फिर से स्वागत है आपका आपके ही चैनल, आपके ही यूट्यूब परिवार में। तो आज लहसुन के बारे में चर्चा करेंगे कि लहसुन का वीडियो बहुत दिन से बनाया नहीं था और बहुत ही ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि आप लहसुन का वीडियो नहीं बना रहे हैं। तो लहसुन के ऊपर चर्चा करेंगे किसान भाइयों, लेकिन चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, लगता हो वीडियो शेयर कर लायक है तो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो सबसे पहले तो देखिए, जो सबसे ज़्यादा कमेंट थे कि जो चाइना से जो लहसुन है सरकार निर्यात करेगी कि नहीं करेगी। तो देखिए, चाइना से लहसुन आना तो मुझे नहीं लगता है किसी तरह से पॉसिबल है और ना ही गवर्नमेंट कभी भी चाइना से लहसुन जैसा आइटम कभी भी आयात करेगी। इस चीज़ के लिए तो निश्चिंत रहिए। और इंडिया को ही छोड़ दीजिए आप, दूसरे देश भी जो है चाइना से लहसुन लेते हुए अभी डर रहे हैं, जो आपको पता है कि कुछ बीमारी का प्रकोप वहाँ चल रहा है। तो देखिए, चाइना ने पहले भी क्या किया था आप लोगों को पता है, इसी नई बीमारी के चलते हुए भी जो है दूसरे देश जो है चाइना का लहसुन निर्यात करना मतलब आयात करना उन लोगों ने बंद कर दिया है। किसी तरह से कोई भी जो है जो कंट्रियां हैं, जैसे इवन बांग्लादेश ही अपन मान लेते हैं, तो बांग्लादेश के अंदर भी जो बांग्लादेश चाइना का जो लहसुन है आयात करना उसने भी कम कर दिया है, सिर्फ डर की वजह से। सेकंड एक कारण और पता चला है, जैसे कि हम लोगों की निर्यात ड्यूटी प्याज के ऊपर लगी थी, वैसे ही वहाँ लहसुन के ऊपर निर्यात ड्यूटी रहती है, तो उस ड्यूटी को भी बढ़ा दिया गया है। मतलब दो कारण हो गए हैं उसके अंदर कि एक तो जो है चाइना में बीमारी की प्रकोप के डर की वजह से निर्यात आयात करना लोगों ने वैसे ही कम कर दिया था, देशों ने, लोगों ने मतलब दूसरे देशों के इंपोर्टरों ने, साथ में ड्यूटी को भी बढ़ा दिया गया। तो दोनों कारणों की वजह से जो बांग्लादेश का चाइना का जो लहसुन है वो एक्सपोर्ट होना, निर्यात होना बहुत कम हो गया। तो देखिए, चाइना के बाद में जो है इंडिया ही आता है जो लहसुन पूरे विश्व के अंदर आयात करता है, निर्यात करता है, सॉरी आयात नहीं निर्यात करता है और कंटिन्यू करता ही रहता है। तो अब अगर ये सिचुएशन अगर रहेगी, जो सिचुएशन अभी जो मैं आपको बता रहा हूँ, इस सिचुएशन को देखते हुए देखिए लहसुन के अंदर तेजी आना संभव है, क्योंकि चाइना का जो लहसुन है वो अगर कम एक्सपोर्ट होगा चाइना से तो निश्चित बात है कि जो चाइना का लहसुन नहीं लेगा वो निश्चित बात है इंडिया का लहसुन लेगा। अगर इंडिया का लहसुन कंटिन्यू निर्यात बढ़ता जाएगा तो निश्चित बात है कि तेजी आने की संभावनाएं आगे बढ़ती चली जाएंगी, क्योंकि ये कंफर्म है कि इंडिया जो है, भारत जो है, चाइना से लहसुन नहीं मंगाएगा। लेकिन फिर भी सूत्रों के जानकारी, मेरे कुछ जानकारियां मेरे पास आई थी, जो गुवाहाटी मंडी में कल, आज मैं खुद गया था देखने के लिए, लेकिन मुझे नहीं मिला आज, लेकिन कल का जो कल की जो रिपोर्ट थी, गुवाहाटी मंडी में चाइना का लहसुन पहुंचा था बिकने के लिए, जो समथिंग एक सौ सत्तर रुपये के जी में बिक रहा था। तो ये बहुत मतलब गलत चीज़ देखी लगी मेरे को कि गुवाहाटी जैसी मंडी के अंदर चाइना का लहसुन बिका। अब वो आया कहाँ से मैं पता नहीं लगा पाया, क्योंकि आज मैं गया भी था खुद देखने के लिए। आज मुझे कहीं पे भी दिखाई नहीं दिया चाइना का लहसुन, लेकिन कल का जो है पुख्ता रिपोर्ट थी कि कल चाइना का लहसुन गुवाहाटी में पहुंचा था। तो देखिए, मैं अपनी तरफ से कोशिश ज़रूर करूंगा और मुझे अगर हाथ में लगेगा, मुझे पकड़ में आएगा तो उनसे ज़रूर पूछने की कोशिश करूंगा कि ये जो चाइना का लहसुन गुवाहाटी तक जो पहुंचा है वो पहुंचा कहाँ से है, क्योंकि ये चीज़ अपने लिए, किसानों के लिए, दोनों के लिए ख़राब है। क्योंकि जब अगर वो गुवाहाटी पहुंच सकता है तो वो दूसरे मंडियों में भी पहुंच सकता है। तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं खुद जा कर के अपनी आंखों से देखूं कि लहसुन चाइना का वहां आया या नहीं आया, या फिर बेकार की खबर थी। तो मैं आज तो देखिए पता लगा नहीं पाया, लेकिन कल फिर मैं जाऊंगा, फिर जा कर के देखूंगा कि लहसुन वहाँ आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर आएगा तो आप तक भी पहुंचाऊंगा और सब तक, सबको बताऊंगा कि चाइना का लहसुन जो है यहाँ पे आ रहा है। अभी तक तो सिर्फ इन्फॉर्मेशन है मेरे पास में, पुख्ता सबूत नहीं है मेरे पास में कि यहाँ लहसुन पहुंचा है, लेकिन मैं मेरी आंखों से देख करके आपको ज़रूर बताऊंगा। दूसरी सबसे बड़ी बात कि इस चीज़ से आप निश्चिंत रहिए कि इंडिया मेरे हिसाब से, भारत मेरे हिसाब से जो चाइना का लहसुन जो है आयात नहीं करेगी। बाकी देखिए सरकार के ऊपर है, मेरे ऊपर कुछ नहीं है, मेरा सिर्फ ये अंदाज़ा है और पिछले कुछ डेटा है जिन डेटा की वजह से मैं बोल सकता हूँ कि भारत जो है लहसुन कम से कम चाइना से जो है आयात नहीं करेगा। तो चलिए दो किसान भाइयों, ये थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन थी मेरे पास में आपके लिए जो मैंने आपको दी। तो इस वीडियो में तो इतना ही किसान भाइयों, मिलेंगे अगले वीडियो में अगली कोई इन्फॉर्मेशन अगले भाव के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।